देखिए, सीट बंटवारे का फैसला माननीय मुख्यमंत्री जी जैसे ही आएंगे अपने प्रवास से तो उसी समय हो जाएगी। चौदह तारीख आप मान के चलिए कि चौदह तारीख को सीटों का बंटवारा हो जाएगा। लगभग फार्मूला सेट हो गया है और लगभग वो फाइनल बस टच देना है उसको, वो स्पष्ट हो जाएगा, सबके सामने प्रकाशित हो जाएगा।
नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. 2024 लोकसभा चुनाव को लेकर हर पार्टी अपने सीट बंटवारे को लेकर लगातार चर्चाओं में है। वहीं दूसरी तरफ एनडीए में सीट बंटवारे को लेकर भी लगातार बातें हो रही हैं। एक तरफ जहां Chirag पासवान को लेकर भी लगातार एनडीए में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ खटपट देखने को मिल रही है, लेकिन अब आपको बता दें कि लोक जनशक्ति पार्टी के प्रमुख प्रवक्ता Chandan Singh ने दावा किया है कि एनडीए में सीट बंटवारे पर मुहर लग गई है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के विदेश दौरे से लौटने के बाद 14 मार्च तक सीट बंटवारों का ऐलान हो सकता है। Chandan Singh ने यह भी दावा किया है कि अपनी अनावश्यक डिमांड को पूरी न होते देख बेचैन Chirag पासवान एनडीए में सीट बंटवारे के ऐलान के बाद ही अपनी पार्टी का RJD में विलय कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि Chirag पासवान अपनी पार्टी को RJD में विलय कर सकते हैं, ऐसा कहना है राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के प्रमुख प्रवक्ता Chandan Singh का। Chandan Singh ने यह बड़ा दावा किया है। उन्होंने कहा है कि सीट बंटवारे को लेकर एनडीए में सब कुछ बातें हो गई हैं। नीतीश कुमार के आने के बाद ऐलान कर दिया जाएगा और इस ऐलान के बाद Chirag पासवान अपनी पार्टी के साथ राजद में विलय कर सकते हैं। चलिए हम आपको सीधे Chandan Singh की पूरी बातों को सुनवाते हैं।
देखिए, सीट बंटवारे का फैसला माननीय मुख्यमंत्री जी जैसे ही आएंगे अपने प्रवास से तो उसी समय हो जाएगी। चौदह तारीख आप मान के चलिए कि चौदह तारीख को सीटों का बंटवारा हो जाएगा। लगभग फार्मूला सेट हो गया है और लगभग वो फाइनल बस टच देना है उसको, वो स्पष्ट हो जाएगा, सबके सामने प्रकाशित हो जाएगा। देखिए, अब सुनी सुनाई बात पर मत जाइए, हाजीपुर हमारा फाइनल है। हाजीपुर से वर्तमान में सांसद हमारे नेता हैं। स्वर्गीय रामविलास पासवान जी अपना राजनीतिक उत्तराधिकारी बनाकर गए हैं और माननीय प्रधानमंत्री जी तो मित्र रहे हैं स्वर्गीय रामविलास पासवान जी के, तो वो जानते हैं कि Pashupati Paras जी किस विचारधारा के लोग हैं। तो हाजीपुर से हम लड़ेंगे और ये तो भीष्म प्रतिज्ञा है ना, इसमें तो कहीं कोई समझौते की गुंजाइश ही नहीं है। हमारी पांच सीटें हमको स्पष्ट रूप से जो हमारे साथ सांसद रहे हैं, तो हम लोग बोलते हैं कि पहलवान दिखाइए, तो हम तो अपने पहलवानों का बजाबते परेड भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय जेपी नड्डा जी के समक्ष कर चुके हैं, तो इसमें कहीं कोई बट की बात नहीं है। हमारी पांच सीटें हमको मिलने जा रही हैं। जी बिल्कुल, माननीय मुख्यमंत्री जी जैसे ही आएंगे एक फाइनल टच देकर वो सभी सीटों की घोषणा दिल्ली में हो जाएगी। आप देख लीजिएगा, चौदह तारीख को जैसे ही सीटों पर अनाउंस होगा, Chirag पासवान इस गठबंधन से बाहर निकलकर चालीसों सीट पे अपना उम्मीदवार खड़ा कर देंगे। संभवतः हो सके तो विलय कर जाएंगे राष्ट्रीय जनता दल में, चूंकि उनके राजनीतिक अभिभावक आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी रहे हैं और तेजस्वी प्रसाद यादव के संपर्क में ये तो दुनिया जानती है। उनके जो अभी आचरण हैं, किसी भी गठबंधन में रहकर किस तरीके से दबाव और प्रेशर प्रेशर पॉलिटिक्स किया जाता है, अपने को हनुमान बोलते हैं लेकिन ये कलयुगी हनुमान है। सतयुग के जो हनुमान थे प्रभु श्री राम की भक्ति और आराधना करते थे, लेकिन ये कलयुग के हनुमान हैं कि ये यहाँ पर प्रेशर पॉलिटिक्स और ब्लैकमेल की राजनीति अपने ही राम से कर रहे हैं, तो ये फर्जी हनुमान है।